Hello everyone, welcome to Success with Rai Academy. जैसा कि आप थंबनेल में देख रहे हैं, आईईए इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी, इसने भारत के साथ अभी हाल ही में एक समझौता किया है, इसलिए ये न्यूज़ में बना हुआ है। अब इस समझौते में क्या किया गया है इसको हम डिटेल से देखेंगे। भारत ने वैश्विक ऊर्जा सुरक्षा हेतु अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा एजेंसी के साथ समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। इस इस योजना का मुख्य उद्देश्य वैश्विक ऊर्जा सुरक्षा, स्थिरता और उसे भरोसेमंद बनाने में सहयोग को मजबूत बनाना है। यह समझौता भारत के लिए अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा एजेंसी का पूर्ण सदस्य बनाने की दिशा में एक और अहम कदम होगा। देखिए, अभी तक भारत आईईए का पूर्ण सदस्य नहीं है, तो जैसे ये समझौते जो हो रहे हैं, भारत इस समझौते के तहत अपनी स्थिति को आईईए में मजबूत करने में लगा हुआ है, तो हो सकता है कि वो इसका संपूर्ण भागीदार यानी कि एक संपूर्ण पूर्ण सदस्य बन जाए। भारत ने 27 जनवरी 2021 को अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा एजेंसी यानी कि आईईए के साथ रणनीतिक भागीदारी समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। इस योजना का मुख्य उद्देश्य वैश्विक ऊर्जा सुरक्षा, स्थिरता और उसे भरोसेमंद बनाने में सहयोग को मजबूत बनाना है। बिजली मंत्रालय ने एक बयान में कहा है कि इस साझेदारी से सदस्य देश एक दूसरे के बीच जानकारी का व्यापक रूप से आदान प्रदान कर सकेंगे। साथ ही यह समझौता भारत के लिए अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा एजेंसी का पूर्ण सदस्य बनने की दिशा में एक और कदम होगा। देखिए, ऊर्जा क्षेत्र में भारत लगातार बढ़ोतरी कर रहा है, दूसरे देशों पर निर्भरता को कम करने की कोशिश कर रहा है। समझौते ऐसे किए जा रहे हैं जिससे भारत आत्मनिर्भर बने। मेक इन India में भी कई ऐसे कदम उठाए जा रहे हैं जिसमें भारत ऊर्जा क्षेत्र में अपने आप को सक्षम बना सके। उसी के तहत ये समझौता किया गया है। मुख्य बिंदु क्या है? बयान के मुताबिक आईएए सदस्यों और भारत सरकार के बीच रणनीतिक भागीदारी के लिए रूपरेखा पर 27 जनवरी 2021 को हस्ताक्षर किए गए हैं। इस समझौते के तहत सदस्य देशों के बीच आपसी विश्वास, मजबूत सहयोग और वैश्विक ऊर्जा सुरक्षा, स्थिरता और टिकाऊपन को बढ़ावा मिलेगा। यानी एक दूसरे का जितना ज़्यादा सहयोग हो सके वे एक दूसरे का सहयोग करेंगे। समझौता ज्ञापन यानी एमओयू पर भारत की तरफ से ऊर्जा सचिव सजी संजीव नंदन सहाय और आई आईईए की ओर से कार्यकारी निदेशक डॉक्टर फतेह बिरोल ने हस्ताक्षर किए हैं। बयान के मुताबिक रणनीतिक साझेदारी की रूपरेखा को भारत और आईईए के सदस्यों द्वारा तय किया जाएगा, जिसमें भारत की भूमिका और साझेदारी में से मिलने वाले फायदे धीरे-धीरे बढ़ाए जाएंगे। आईईए सचिव भारत में आपसी सहयोग बढ़ाने वाली गतिविधियों के कार्यान्वयन के लिए जिम्मेदार होंगे।
अब इसमें देखिए, आपको यहाँ पर नाम मिल गया है आईईए के अध्यक्ष का, आप कह सकते हैं, उनका नाम है फतेह बेरोल। सबसे पहले आपको आईईए के बारे में पता होना चाहिए। इसका फुल फॉर्म होता है इंटरनेशनल Energy Agency. इसके बारे में जान लीजिए। The International Energy Agency is a Paris based autonomous in, uh, intergovernmental organization established in the framework of the Organization for Economic Cooperation and Development in 1974 in the wake of the 1973 oil crisis. इसका हेडक्वार्टर पेरिस फ्रांस में है, आपको पता चल गया। फाउंडेड यानी कि इसका जो इसकी स्थापना हुई थी वो नवंबर 1974, 1974, 1974 में हुई थी। और आपको इसके अध्यक्ष पता चल गए, इसके प्रेसिडेंट हैं फतेह बेरोल, जो कि 2015 से इसके अध्यक्ष हैं और 2018 में इन्हें दोबारा चुना गया था। इसके अतिरिक्त एजेंसी के सदस्यों और भारत के बीच सहयोग बढ़ाने के लिए रणनीतिक साझेदारी तय करने का काम भी आईईए करेगी। यानी कि जो कितना ज़्यादा सहयोग भारत और आईईए के बीच में बढ़ाया जा सकता है, ये कार्य आईईए का रहेगा। भारत सरकार समझौते के मुताबिक ऊर्जा क्षेत्र में रणनीतिक और तकनीकी सहयोग को प्रोत्साहित करने और बढ़ावा देने वाले आवश्यक कदम उठाएगी। रणनीतिक साझेदारी की रूपरेखा। रणनीतिक साझेदारी की रूपरेखा को भारत और आईईए के सदस्यों द्वारा तय किया जाएगा। इसमें भारत की भूमिका और साझेदारी से मिलने वाले फायदे धीरे-धीरे बढ़ाए जाएंगे। इसके तहत स्वच्छ ऊर्जा संक्रमण कार्यक्रम जैसे ऊर्जा सुरक्षा, स्वच्छता और सतत ऊर्जा, ऊर्जा दक्षता, भारत में पेट्रोलियम भंडारण क्षमता को बढ़ाना, भारत में गैस आधारित अर्थव्यवस्था का विस्तार देने से कार्यक्रम चलाए जाएंगे, जो कि भारत पहले से ही उज्ज्वला योजना के तहत चला रही है। नेक्स्ट पॉइंट है इसमें कि अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा एजेंसी एक नज़र में, जिसके बारे में आपको बताया दिया गया है कि अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा एजेंसी एक स्वायत्त संगठन है। इसके वर्तमान में 30 सदस्य देश हैं तथा 8 सहयोगी देश हैं। इसकी स्थापना 1974 में हुई थी। 1973 के तेल संकट के बाद हुई थी। इसका मुख्य उद्देश्य तेल की आपूर्ति में प्रमुख बाधाओं के सामूहिक प्रतिक्रिया का समन्वय कर मुख्य रूप से अपने 29 सदस्य देशों को विश्वसनीय, न्यायोचित और स्वच्छ ऊर्जा की आपूर्ति सुनिश्चित करना है। आईईए के चार प्रमुख क्षेत्र ऊर्जा सुरक्षा, आर्थिक विकास, पर्यावरणीय जागरूकता और विश्व में ऊर्जा के प्रति वचनबद्धता है। तो ये आईईए ने जो India के साथ एग्रीमेंट किया है उससे रिलेटेड न्यूज़ थी। I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।